Hello everyone, I hope आप सारे बढ़िया होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे hindi typing के बारे में। hindi जो कि हमारे देश की मातृभाषा है, हमारी मदर टंग है और इसे काफ़ी सारे स्टेट में ऑफिशियली लैंग्वेज घोषित किया गया, जिस करके वहाँ के एम्प्लॉयज़ को सारा डेटा मेंटेन करना होता है hindi लैंग्वेज में। और जैसे जैसे हमारे पास टेक्नोलॉजी ग्रो होती गई, हमारे काम करने के तौर तरीके भी बदलते गए। पहले यही सारा काम हम मैनुअली मेंटेन करते थे, अब ये सारा कंप्यूटराइज्ड हो चुका है। कंप्यूटर की नॉलेज के साथ साथ आपको typing की नॉलेज भी होना ज़रूरी है। हमने अपने चैनल पर इंग्लिश और पंजाबी typing की सीरीज़ पहले ही अपलोड की है। आप घर पर बैठकर ही इंग्लिश और पंजाबी की typing सीख सकते हैं। और इस बार हम लेके आए हैं आपके लिए hindi की typing की सीरीज़, जिसको आपको पूरा देखना है और पूरे वीडियोस आप देखें और उसमें जैसे भी आपको गाइड हम करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपको वही फॉलो करना होगा, तभी आप बहुत जल्द typing सीख सकते हो। So let's start. घर पर typing स्टार्ट करने के लिए आपके पास एक पीसफुल एरिया हो और दूसरा एक कंप्यूटर, टेबल, चेयर और पीसी का होना ज़रूरी है। उसके बाद आपने जिससे प्रैक्टिस करनी है वो मैटर हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। hindi की जो typing बुक है हम अपने वीडियो में इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे ताकि आप वहां से डाउनलोड करें और इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब सबसे पहले जब हमने hindi की typing करनी है तो हम कर रहे हैं मंगल फॉन्ट में, तो उसके लिए हम आपको बताते हैं कि आपने मंगल फॉन्ट को कैसे डाउनलोड करना है, उसे कैसे अपने पीसी में इंस्टॉल करना है। तो चलिए आपको बताती हूँ। आप स्टार्ट बटन में क्लिक करें। स्टार्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कंट्रोल पैनल शो हो रहा है। जैसे ही आप कंट्रोल पैनल पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमारे पास रीजन और लैंग्वेज, यहाँ पर आप क्लिक करें, नेक्स्ट। उसके बाद यहाँ पर कीबोर्ड एंड लैंग्वेज, यहाँ पे क्लिक करने से जो आपको यहाँ पर ऑप्शन शो होगी, चेंज कीबोर्ड क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पर मेरे पीसी में इंग्लिश और पंजाबी ये दोनों लैंग्वेज जो दोनों फॉन्ट हैं वो शो हो रहे हैं। आपने यहाँ पे तीसरा hindi का ऐड करना है, तो आप यहाँ पर ऐड बटन पे क्लिक करें, एच टाइप करें। तो एच जैसे आप एच प्रेस करते रहेंगे आपको यहाँ पर hindi इंडिया शो होगा। इसे क्लिक करें, जो यहाँ पर प्लस का बटन है, क्लिक करने से यहाँ पर कीबोर्ड, इस पे भी आप प्लस वाले बटन पे क्लिक करें कीबोर्ड। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास देवनागरी इंस्क्रिप्ट लेके आ रहा है, इसे आपने क्लिक करना है, ओके करना है और फिर इसे ओके करें, ओके then okay, फिर इसे क्लोज करें। अब आप यहाँ पर अपने टास्क बार में जो यहाँ पर लैंग्वेजेस शो हो रहे हैं आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास hindi जो लैंग्वेज है वो ऐड हो चुकी है। यहाँ पर हमने अपने पीसी में hindi का मंगल फॉन्ट इंस्टॉल कर लिया। उसके बाद हम typing स्टार्ट करते हैं। typing स्टार्ट करने से सबसे पहले आपकी जो सिटिंग पोस्चर है आपके बॉडी का वो कैसे होगा, तो यहाँ पर बिल्कुल सही अपना जो मॉनिटर है, प्रॉपर कीबोर्ड भी आपका सही होना चाहिए, आपकी जो चेयर है वो प्रॉपर बिल्कुल सीधी हो और आपका जो बॉडी पोस्चर है वो आपकी जो बैक है बिल्कुल स्ट्रेट हो, प्रॉपर इस तरह आपकी लेग्स हो।
इस तरह से आप सही तरह से बैठ जाएं। और जैसे ही हमने hindi की typing करनी है तो उसके लिए हमने यहाँ पर नोटपैड को ओपन करना है। अब नोटपैड को हमने यहाँ पर क्यों ओपन करना है, क्योंकि जो hindi के जो हम मंगल फॉन्ट में typing कर रहे हैं तो इसमें क्या होता है कि ये पहले यहाँ पर हमें लेटर और फिर मात्रा, अगर हम कोई भी मात्रा प्रेस कर रहे हैं तो यहाँ से ओ की मात्रा, ए की मात्रा, छोटी ई, बड़े ओ की मात्रा, ये कुछ भी नहीं आने वाला। हाँ, ये आएगा बट पहले हमें लेटर टाइप करने उसके बाद आएगा। तो इसके लिए अभी हम प्रैक्टिस नोटपैड में करेंगे, MS word में नहीं करेंगे। तो नोटपैड को यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया है। नोटपैड हमने यहाँ पर ओपन कर लिया और हम अपनी जो लैंग्वेज है उसे सेट कर लेते हैं। hindi का यहाँ पर मंगल फॉन्ट हमारे पास आ चुका है और ये हमारी जो बुक है उसका फर्स्ट लेसन है, अभ्यास नंबर 1। तो इसे हमने कैसे टाइप करना है, आप अपनी जो फिंगर्स हैं प्रॉपर सेट कर लें कीबोर्ड पे। हम चाहे english typing कर रहे हैं, पंजाबी, hindi, या आप किसी भी फॉन्ट में कोई भी लैंग्वेज में आप टाइप करते हो तो उसके लिए जो आपकी हैंड की पोजीशन होती है हमेशा इस तरह होती है। यहाँ पर ASDF और यहाँ पर सेमीकोलन LKG, चारों फिंगर। और जो यहाँ पर स्पेस के लिए हम सिर्फ राइट थंब यूज़ करेंगे, लेफ्ट थंब को हम यूज़ नहीं करते। Typing हम सिर्फ फिंगर से करते हैं। प्रॉपर आप अपनी फिंगर्स को सेट कर लें। अभ्यास नंबर 1 के लिए हमने कैसे करना है, यहाँ पर जो हमारी फोर्थ फिंगर है तो फोर्थ के लिए ओ, थर्ड फिंगर जाएगी यहाँ पर ए और यहाँ पर डी, यानी कि जो सेकंड फिंगर है ये 4 3 2, तो 2 फिंगर यहाँ पर हलंत। यहाँ पर जो हमारी फर्स्ट फिंगर है उसे हमने करना है छोटी ई और इसी फर्स्ट फिंगर से हमने आगे जाके जी को टाइप करना है, फिर छोटा ओ। अब इसे कैसे करना है, राइट हैंड को यहाँ पर हमारी फोर्थ फिंगर से 2 बटन प्रेस होंगे, जैसे यहाँ पे टॉ, ठीक है, टॉ प्रेस करेंगे, फिर चौ, तो इस तरह ये तो, फिर क, र और प। अब आपको मैं करके बताती हूँ कीबोर्ड पे आप अपनी फिंगर्स को प्रॉपर सेट कर लें। पहले ओ की मात्रा, ए की मात्रा और डी से यहाँ पे हलंत, फिर छोटी ई की मात्रा, छोटा उ, फिर छोटी ई, राइट थंब से स्पेस। अब यहाँ पर जो राइट वाली फिंगर है, लिटिल फिंगर, इसे आपने यहाँ पे लेके आना है, टॉ, फिर इसी फिंगर से चौ, फिर तो, फिर क, र, प, फिर र और स्पेस। दोबारा करें, ओ की मात्रा, ओ की मात्रा, ए की मात्रा, हलंत, छोटी ई, छोटा उ, छोटी ई, स्पेस, ट, च, त, क, र, प, र, स्पेस। इस तरह आपने बोल बोल के टाइप करना है, अपने मन में बोले या आप घर पे हो तो घर पे प्रैक्टिस कर रहे हो तो आप लाउडली भी बोल के प्रैक्टिस कर सकते हैं। मैं आपको दोबारा बताती हूँ कैसे करना है। ओ, ए, हलंत, छोटी ई, छोटा उ, छोटी ई, स्पेस, ट, च, त, क, र, प, र, स्पेस। बस इसे आप बार बार बोल के प्रैक्टिस करें। कम से कम आप इसे 10 मिनट टाइप करें, 10 मिनट तक बोले और 10 मिनट टाइप करने के बाद 10 मिनट टाइप करने के बाद आपने इसे खुद अपने आप से अपना टेस्ट लेना है। जैसे आफ्टर 10 मिनट आप खुद रैंडमली कुछ वर्ड बोलें, जैसे बीच बीच में आप चेक कर सकते हैं कि रॉ किस फिंगर से पढ़ रहा है, यहाँ पर पौ किस फिंगर से है, या यहाँ पर हलंत किस से है, छोटी ई किस फिंगर से पढ़ रही है। तो इस तरह अपना टेस्ट लें। अगर आपको लगता है कि हाँ आपकी मिस्टेक नहीं आ रही, आप सही कर रहे हो, आपको लेटर्स याद होने स्टार्ट हो गए हैं, उसके बाद यहाँ पर हम अभ्यास नंबर 2 में आ जाएंगे। अब अभ्यास नंबर 2 में यहाँ पे आपको लिख के यहाँ पे लिखा हुआ है कि हमने अभ्यास नंबर की 2-3 लाइन टाइप करनी है। मतलब कि कैसे टाइप करना है, एक एक वर्ड को आप ईच वर्ड को 2 लाइंस रिपीट करें। अब कैसे करना है, जैसे क को ए की मात्रा के, क ए की मात्रा के, क ए की मात्रा के, क ए की मात्रा के, तो ऐसे कम से कम इसे आप 2 लाइन प्रैक्टिस करें। उसके बाद क को छोटी ई की मात्रा की, क को छोटी ई की मात्रा की, इसे भी आप 2 लाइन टाइप करें। फिर अगला वर्ड पर आएगा, फिर कर तक, मतलब जितने भी ये वर्ड हैं एक एक वर्ड को आप 2-2 लाइन टाइप करें। उसके बाद यहाँ पर अभ्यास नंबर 3 है, इसको भी हमने एक एक वर्ड को 2-2 3-3 लाइन टाइप करना है, बार बार टाइप करना है। हाँ, अगर आपको जिस वर्ड में मिस्टेक ज़्यादा आती है, जैसे यहाँ पे टॉर्च है, चोकर है, कुछ ऐसे वर्ड हैं जो थोड़ा कंफ्यूज वाले हैं, जैसे ट क, तो इनको आप 2 से 3 लाइन 4 लाइन मैक्सिमम टाइप करें जब तक आपकी मिस्टेक नहीं आती है, जब तक आप बिल्कुल एक्यूरेट टाइप नहीं करते। तो ये हमारा आज फर्स्ट डे था hindi typing का। तो आपको मैंने जैसे भी यहाँ पे गाइड किया है, और इसे आप डाउनलोड कर लें, इस प्रिंट निकाल के अपने पास रखें और इसकी प्रैक्टिस करें। Thank you so much.